बस अपने टीवी पर एक छोटी सेल्फी लगाएँ और आप किसी भी चैनल को देख पाएँगे। डिजिटल एंटीना के मालिक नहीं चाहते कि आप इसे देखें। शुरू करने के लिए हमें पहली चीजें चाहिए एक टुकड़ा एल्यूमिनियम फॉइल इतने का। उसके बाद हमें एक ऐसा ही एक छोटा सा गहरा पॉलिस्टायरीन का प्लेट लेना होगा। अब हम प्लेट के अंदरानी भाग को एल्यूमिनियम फॉइल से कवर करेंगे। एल्यूमिनियम एक उत्कृष्ट सिग्नल कंडक्टर है जो हमें बाधाओं को कम करने और कनेक्शन को सुरक्षित रखने में मदद करेगा। एक बार जब कांची से कवर कर लिया जाता है तो हम पीछे के अतिरिक्त हिस्से को काट देते हैं। दबाव से बचने के लिए हम एक वेल्डर की मदद से हमारी प्लेट के बीच में एक छोटा सा छेद बनाएँगे। अब ऐसा ही एक डबल टर्मिनल लो और हम सबसे लंबे वाले हिस्से को पीछे रख देते हैं। हम इसे हमारी प्लेट में ठीक से डाल देते हैं। अगली चीज जो हमें चाहिए वो है एक कोएक्सियल या टीवी केबल। अब एक सरोता की मदद से हम इसका एक छोटा सा टुकड़ा काट लेते हैं। तो ब्लेड की सहायता से हम तार के बीच चिन्ह बनाते हैं जिसे पहले काटा गया था। एक बार विभाजित होने पर हम तांबे को ढकने वाली गोंद हटा देते हैं। फिर हम सफेद हिस्से को हटाते हैं ताकि हमारा तार खुला हो जाए। अब हम तार के दूसरे सिरे की गोंद हटाते हैं। एक सेंटीमीटर नीचे ब्लेड से हल्के चिन्ह बनाते हैं जब तक कि तार के फिलामेंट निकल ना जाएँ। फिलामेंट्स बाहर आने पर उन्हें वापस लगा देते हैं। फिर हम टर्मिनल जैसे था इस तरह से लगा देते हैं। दोबारा प्लास की सहायता से हम टर्मिनल का तांबा काट देते हैं। फिर हम कोल्ड ड्रिंक के कैन का रिंग निकालते हैं। अब हम तांबे को रिंग में रखते हैं। फिर दूसरे प्लास की सहायता से हम बची हुई तांबे को मोड़ते हैं और उसे टिकाते हैं। जब हमारा हिस्सा तैयार होता है तो हम उसे टर्मिनल के धागे में डालते हैं जिसे हमने पहले सपोर्ट में डाला था। फिर हम कॉक्सियल केबल का एक बड़ा टुकड़ा उठाते हैं। फिर हम ब्लेड की सहायता से एक कोर को निकालते हैं, रबर को हटा देते हैं ताकि फिलामेंट्स बाहर निकल सकें। फिर हम उसे वापस डालते हैं और चिमटी से कॉपर को दोबारा निकालते हैं। हम एक टर्मिनल लेते हैं और उसे अपने केबल में डालते हैं। हम यही प्रक्रिया दूसरी ओर भी दोहराते हैं। जब हमारे पास ये दोनों कोर होते हैं तो हमें बस उनमें से एक को प्लेट के दूसरी तरफ लगाना होता है। अब हमने दूसरी तरफ को अपने टीवी में डाल दिया है और अब हमें बस ये जांचना बाकी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, चैनल बहुत स्पष्ट है। इस सरल और सस्ते तरीके से आप बाजार वाले महँगे एंटीना की बिना उचित मूल्य पर चैनल्स को देख सकते हैं।